नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों आप शबी को बता दी कि अब हो जाए शावधान आप शबी को बता दी कि यहाई इंचान अंदर ये अंदर आपके लिए शारा खेल खड़ा कर चुका है आपको बहुती बड़ा शुणेंतर में फाशाने वाला है यह एक इंसान जिया दोसों हम आप शबी को बता दी कि आप शे हांत जोड़ कर बिनती है कि दोसों इस इंसान को अभी ही अपने जुनकाल में शे दूद में शे मक्की की तरह निकार कर फैंक देजी जeg दोसों इनमय ही आपकी भलाई है आज कि िदेखर के सबसे बढ़े राश्य शे परदे उठाने वाले हैं दोसों जनने शुनकर आपके होश उट जाएंगे दोस्तों आपको बताते कि यह वीडियो आपके जोनकाल के लिए और आने वाले भुष के लिए बहुत ज़्यादा महत्पुन शाविद होंगे इसलिए दोस्तों आजके इस वीडियो को आप भूल शेवी मिश्चना करें और शुरू से लेकर अंतर तक ध्याउश देखिएगा जे दोस्तों और आजके इस वीडियो में जो राज हम आपको बताने वाले हैं दोस्तों इनके बारे में आपके शवी को भी मत बताईएगा वरना दोस्तों आपके शत्र वर्ग शत्रक्त हो सकते हैं विडियो को बहुत जबी आदा करते हैं हम आपको वह शभी जया करें कि कौन है केशे आप इनको पहचान सकते हैं केशे दोस्टों आप इनको अपने जुनकाल में दूध मैशे मक्की की तरह निकाल कर फेंक शकते हैं इनके शार्द्ध दोस्टों हम आप शीव को बताते हैं कि वीडियो के अंत में हम बात करेंगे एक बहुत ही महत्पून उपाई की जिनें दोस्तों आप करेंगे तो दोस्तों आपके जुनकाल में जो भी कारे आपके बिगडे हुए हैं वो भी बन जाएंगे और आपके जुनकाल में पुना हया विक्ति वापश नहीं आपाएगा तो दोस्तों वीडियो को अंत तक दिख गज्टेगा को अपने जंकाल करने से यह दो अच्छा काम करते रहो कोई शंवान करे या न कि न होता है तब कड़ोnda लोग नीन में होते ही फिर भी शुरुदे होता ही है जो अईसी प्रकार आपके विजून Karl में कोई व्यक्ति आपका स्रमान करता हो या फिर ना करता ना करता हो या फिर या जब आप उसे मिलने के लिए उन्हें निकालने के अपश्वक्ता पड़ जाएगी तो दोसों आप इसी परकार अपने जिरुकाल में अच्छे कर्म करते रहें फल की जिनता ना करें जै दोसों क्यों कर्मों का फल श्वेंग भगवान श्रीकिष्ण आपको देंगे जै दोसों तो दोसों और आपको यहां बात है अच्छे लगी हो यह बातों को आप शुन पाए हैं तो दोसों वीडियो को एक लाइक जरू करें और इनके लिए कमेंट बॉक्ष मिलिग दें जै श्रीकिष्ण रादे रादे तो आई दोसों से के शाथ बात करते हैं कि आकिर वह व्यक्ति कौन है जोने आपको अपने जुनकाल से दूद महिश्व मक्य की तरह निकाल कर फैक देना चाहिए जै दोसों शबसे वह दोसों आप शुभी को बिदा दें कि पिछले कुई पिछले कुशालों से आप उपने जुनकाल में बहुत ज्यादा चेंती थे हैं इस राद से के जितने भी जातक हैं इन लोगों ने बहुत कुछ करने का प्रयाश भी किया है प्रंतु हर जगह इनके हाथ अशफलता ही लगी है अब दोस्तों हम आप शुभी को बताना चाहे हैंगे कि इन शफलताओं के पीछे आपकी कमियां ही है आपकी गलतियां भी है जैंदोसों प्रंतु आपके शाथ दोस्तों कुछ येशे भी आस्तिन का शांप हैं कुछ येशे दुश्मन हैं जो कि आपके अपने बनने का नाटक रज़ते हैं धौंग रज़ते हैं और दो दोस्तों यहीं शब्सी बड़ी गलती है कि आप अभी तक अपने जून में दोस्तों कुछ भी नहीं कर पाए हैं जदोस आप शीव को बिता दी कि दोसों पुनों इने कभी भी अपने जुनकाल में आने नहीं देना है। दोस्वम अब शी 10 की बता दें किस राशे के जितने वी जातक हैं इनके शुबहती ज्यादा शीदे होते हें बहुत है शुल्ष वह की आपि इंशान होते ही लोगों के मन में कभी भी किश्झी परकार के आहंकार नहीं होता और दोसों आप Nichols अब मनमें किश्झी परकार प्रतुला है जिया दोस्तों कुछ लोग तो वेशे हैं जिने आपके कोई मतलब नहीं प्रंतु आपकी भावनों के शाथ खेलना चाहते हैं यानि कि दोस्तों आपकी अच्छायों का फायदा उठाने के लिए इस दुनिया में परतमान शमय में तो कई शारे चालांक लोग है आपको इतनी चलांकी नहीं करने आती इतने शणियंत रचने नहीं आते इसे में दोस्तों कई लोग आपकी माशुमियत का अच्छायों का फायदा उठाने के लिए केवल आपके शामने मुशिवत में होने के धोंग रजते हैं नाटक करते हैं क्योंकि दोस्तों उन्हें प इसे को मुशिवत में देख नहीं पाते फिर चाहिए वो आपके दुश्मन ही क्यों ना हूँ यह दोस्तों इस राशी के शबी जात तक मदद करने के लिए आगे रहते हैं एसे में दोस्तों आपके शामने मुशिवत में होने का शंकट में होने का यह लोग ढोंग रहते है और दोस्तों उनके काम निकल जाने शी आप उनके जाल में अशाने शी फंसते चले जाते हैं तो दोस्तों आपको एशे चीजों का ध्यान रखना है कि दोस्तों आपको एशा लगता है कि ये जो व्यक्ति है आपका साथ दे रहा है वो आपका अपना व्यक्ति है आपका अपना शच्चा मित्र है शच्चा दोस्त है लेकिन दोस्तों ये अश में आप गलत हैं और आप दोस्तों इन भावनों में बह जाते हैं पर दोस्तों असलियत में दूर दूर तक इसका कोई नाता नहीं होता ये दोस्तों आपको तो आपको गुनगाएगा दोसों आपको अच्छा बताएगा प्रतुष जब उनका काम निकल गया जब उसका मतलब घत्म हो गया फिर दोसल तो दोसों एशे में आपको इशे वेक्तियों को अपने जुनकाल से तूरंत दूद में शे मक्की की तर निकाल कर फैंक देना चाहिए दोसों दोबारा ये चाहिए कितना भी गिड़ गड़ाई क्यों ना जे दोसों इनकी शाहता आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है जे दोसों इन बातों को आप ध्यान में रखें क्यों दोसों एशे लोग आप शे कितने भी अच्छे क्यों ना रहे एक ना एक दिन आपको दोखा देही देते हैं इसे लोगों शीए आप शावदा रहे कि वो दूस्तों इसे लोग बहुत जगा चालांक होते हैं और आपको इसे लोग बड़ी मुश्यद मन छोड़कर भाग जाएंगे दूस्तों इन लोगों शीए आप पेशों को लेंड़न में कोई भी कारी ना करें कि वो दूसरों आप अक्षर पेशे देकर फस जाते हैं पेशे के लेन देन आप शिवी के लिए बहुत ही कदरनाक शाविद होती है बहुत ही खराब योग हैं तो आप शिवी के लिए शाविद होती है तो दोस्तों इन लोगों शिवी आप पेशों को लखकर कोई भी लेन देन बिल्कुली ना करें इसके साथ दोस्वों हम गरहों की हिशाप से बात करें तो दोस्वों आपको अब शावधा रहना है शतक रहना है ताके दोस्वों ऐसे लोग आपकी जुनकाल में दस तक ना दे दोस्तों आपको अपने जुनकाल में आगे बढ़ते रहे अपने लक्ष को आप प्राप्त करते रहे वह दोस्तों से के शाद बात करते हैं अंत में कि अब आपको अपने जुनकाल में कौन शेयो पाय को करना चाहिए कि दोस्तों ऐसे लोग आपके जुनकाल में कोई भी आपको दोखे बाजी ना कर शेगे और आप इंशे हमेशा दूर ही रहें लोगों से जुटकारा पाने के लिए आप शनिवार के दिन और इसकोपा जबूर्ण यकार की लिए आपके शीवाब्ता की पृतGu खीर होगी और ब्सकान जोड़ी लोग आप शूधिय की जंगार में होते हैं दोस्टों उनसे आपकर बहुत ही जल्दी चूटकारा भी प्राक्त होगा तो दोसों बहुती म्ह investment ईपाए है आप इन्याज हैं जरूर किजेगा आप को जिनकार में आपको बहुती하지 है कि